हैलो, वैलक्म तू माय चैनल और सूबह का टाइम है बहुत अच्छा मौसम है कैसे, आप सब, I hope सब अच्छी होंगे और सब अच्छे हैं मैं भी अच्छी हूँ और मौसम भी अच्छा है, तो यह देखे, मैं क्या दिखा रहे हो, ना एल, ना एल पानी का यह बचा हुआ था तो मैंने उसको घर पे ले आई थी फिर उसको कलर किया अच्छे से और यह देखे नारियल लटका दिये यह नारियल तोड़ने आई यह लड़की और बस एक एक नारियल बनाया मैंने ऐसा और चलिए खाना बना लेते हैं अब सुबह का टाइम है नहीं तो यह ही जब करते रहेंगे यहां पर मेरा चोला उबल चुका है और यह प्याज टमाटर को एक साथ पीस लिया था अलग अलग नहीं पीस आता और यह मसाले निकाल लिये थे हल्दी मिर्चा धनिया लॉंग पाउडर दाल चीनी पाउडर यह सारे चोला पाउडर सा पहले नमबर प्याज भूंजा फिर उसके बाद सारे मसाले डाल दिये बस चोला तो सब लोग बना लेते हैं और फिर यह पानी डाल दिया मैंने ज्यादा रसीला नहीं बनाया है गाड़ा गड़ा बनाया है यही ऐसे अच्छा लगता है यह तिपन में मैंने पैक कर दिया ह बीवान को भी यहां पे छोला बहुत अच्छा लगता है और वह अपना इंजॉय कर रहा है छोला उससे तो दो दिन छोला खेला दो तो दो दिन भी छोला खा लेगा अब यहां पे दुपहर का टाइम हो मैंने अपने बरतन भी धो लिए हैं और साथ में बनने के लिए रख तब तक मैं अपना सारा काम भी कर लेती हूं तब तक इसमें सीटी आएगी फिर उसको निकलेगी सीटी तब तक बाहर जाकर कि यह थोड़ी देर के लिए दूप में डाल देते हैं डोर्मेट हलकी सी दूप लग जाती है और यह देखिए यहां पर इस्पाइडर मैं के पास मैंने भुट्टे रख दिया ऐसा लग रहा आप इस्पाइडर मैं भुट्टा लेकर भाग जाएगा पर यह दूसरा वाला मिंटू यह एक साइड बैठा रहता कोने में इसको खाना पीना कुछ मतलब भी नहीं है जब देखता है कोई नहीं है तब यह खाना मलब जल्दी अल्दी खाने लगता है बस बना तो खाता ही नहीं तो चलिए जब तक यह स्पाइडर मैं भुट्टे चीलेगा अपना भागेगा लेकर तब तक हम अपना बाकी काम करें अब चलिए कपड़े निकाले उठा लेते नहीं तो सारे भीग जाएंगे बारी बादल भी आ गया बहुत तेज यह देखें इन बेट रख यह चट पर कपड़े उता लें पताने कब किस टाइम पर बारी यह चोचै सारे कपड़े गीले हो जाएंगे दो दिन से नीट गया है अब जोखेंने कहीं रिट गय तो फिर यह कपड़े पी। अन देरिता हुआ Remote did दो दिन से कप्ड़े नहीं सुखे थे बाकी तो हो कल एक दिन पहले मसीन में डाले थे वो तो सुख गए जल्दी वर दूपर लिंचे नहीं चलो अब ये कप्ड़े भी अपने सर पर डाख लो ले चलो ममा की हैल्प कर दो इतनी से ये पूंचा इसको भी उठाके तो पहर का खाना भी तयार हो चुका है अब बस अपना सलाथ बना लेते हैं सलाथ में मैंने प्याज खीरा और यह दही डाला है उपर से काला नमक चाड़ मसाला ब्लैक पेपर अब इसको मिक्स कर लेंगे और फिर खाएंगे खाने के साथ छोला है हमारे ये राइता समझ है लेकिन बहुत टेस्टी लगता है आप लोग भी ट्राइब करके देखिए यहां पर में सब हो गया है कम खाना भी बस काम हो गया अब खाना खाएंगे वीवान अपनी बोतल देदो आखार पानी भर दें सागरम पानी पीते हैं वीवान की बोतल तैयार कर दीक उसको बार तो अब यह खा लेंगे गर्म पानी से थोड़ा चीकू भी हमारे निकलाए हैं मिन्टू को नहीं निकालते हैं क्योंकि मिन्टू फिर पकड में नहीं आता है और वो थोड़ा सा काट भी लेता है चीकू का क्या है चीकू थोड़ा सा किसी के हाँ पला हुआ था तो वोगर के पास में था तो उसको पण बुला रहा हो तो बुलाने पर लो आ गया तो वो इतना नहीं काटता हो तो प्यारी करता है आ जा आ जा हा सीटी बजा रहा है हूं आ जा जल्री ऐ हो प्रेडिंग देखें कितनी बड़ी हो गई है नवराथ में बनवाएंगे अभी ने बनवाएंगे क्यों पीट पच चल ला है अब आउ चीकू आउ हाँ यह देखें मोबाइल में दिक रहा है चीकू यहां बैठा है चीकू आउ चल्दी आउ चल्दी आउ चल्दी आउ चल्दी आऊ आज आज अरे कहां बैठाया आज आगया आई गर्मी घोकीया है लग्ली में नों कई कुछ कर दिएाँ साल मुणान मुणाय प्यार है ? घि साल मुणाय उला हम नाव जड़ कर लिए कुछ análा प्रहें लिए जच साल मुणार हम एंभान inside हुआ हुआ है हुआ हुआ है यह ह dość लिएओ अब ही आ रहे अब ही आ रहे रूप जाओ नहीं सीटी नहीं इसारा जल्दी आओ अब लो आख खाना चीकु खाना खाना चीकु खाना खाना साम हो गई होने वाली है तो थोड़ी दर लेट लेते हैं सुबह से काम करते करते तो सब्जी यहां मार्किट कहते तो सब्जी ले आए यह गोल वाली लौकी ले आए और यहां भी चीकु पर एसान इसको फली चाहिए थी उसके बीजे खाता है अंदर के तो अब इतने खन्म तहरी लिए गोल वाली लौकी गोल मटोल लौकी बनाएंगे और वाकी सब्या रख देंगे पापीते लेकर आएं कच्छे पापीते उनका बूप Elvis कुछ बनाएंगे समाचे ले नहीं इसे द दे स्काशित και लौक ने लाट का दो ले रात का खाना बना ले खाना में लौकी बनेगी है गौल वाली यह बहुत जल्दी गल जाती है और लंबी वाली लौकी इतनी जल्दी गलती नहीं है और यह लौकी बहुत जल्दी गलती है सूबे के टाइम छोला नाया था तो छोला रख लुआ है बहुत बनाएंग और यह लोके की शबजी ए लोकी हम बना रहे थे जीरा और हरा कि बस कुछ नहीं बाकी कुछ नालना बस घी में बनानी है यह देखे यह लोग की गल भी बहुत अच्छा जाती और टेस्ट भी इसका अलग होता है कि यह लोग की हमारी चौक गई है इसे ढांक देंगे अब एक तरफ बनाएंगे पुलाओ पुलाओ के लिए कुकर में घी जीरा लॉंग तीन से चार बड़ी लाइची डाल के और पानी बॉयल होने तक रख देंगे तब तक यह पानी बॉयल होगा इसमें चाबर डाल देंग इंडिया गेट चाबल यह बड़ा बड़ा हो जाता चाबल तो अच्छा लगता खाने में देखें घी में बनाया है कि ताथी बना भी बहुत अच्छा था लॉकी भी हमारी गल गई है अब दस गोटी बनाएंगे खाना तयार हो गया है आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप वीडियो देखिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो दे सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा है बाइबाइ